दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीन पर एक जो है पिक्चर नजर आ रहा होगा, तो ये जो है अरबी में है, हो सकता है कि आप में से बहुत सारे भाइयों को ये समझ में नहीं आ रहा होगा, तो मैं इसको आप लोगों को अच्छे से समझाता हूँ। दोस्तों ये जो है कतर वीज़ा सेंटर बांग्लादेश के बारे में है, जो कि सिलहेट के बारे में है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि कतर वीज़ा सेंटर जो सिलहेट में है उसको फिर से कंटिन्यू कर दिया गया है, इसकी सर्विस फिर से ओपन कर दी गई है। तो आप में से जो लोग बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं तो ऐसे भाइयों के लिए एक अच्छी खबर है कि अब वो लोग सिलहेट में कतर वीज़ा सेंटर में मेडिकल का अपॉइंटमेंट लेकर के मेडिकल करवा सकते हैं। ऐसे लोगों को अब जो है मेडिकल करके वीज़ा निकलवाना और कतर आना बहुत आसान हो गया है। अब हम बढ़ते हैं अगले अपडेट की जानिब। दोस्तों आज का जो अगला अपडेट है यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ आप लोगों को जो है इंग्लिश में सबसे ऊपर लाइन में आप देख सकते हैं, आप लोगों को जो है इंग्लिश में एक लाइन स्क्रॉल करता हुआ नजर आ रहा होगा। इसमें लिखा है कि एक मरतबा फिर से आप लोगों को मैं शुरू से दिखा देता हूं, आप में से जो लोग भाई चाहें तो इसको खुद से पढ़ सकते हैं। दोस्तों इसमें लिखा है कि 9 सितंबर 2023 से कतर वीज़ा सेंटर में वही लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं जिनका पासपोर्ट एक सौ पंचानवे दिन 195 डेज से ज़्यादा वैलिड रहेगा। दोस्तों इससे पहले रूल यह था कि आपका पासपोर्ट अगर छः महीना तक के लिए वैलिड है तो आपको कतर वीज़ा सेंटर में अपॉइंटमेंट मिल जाता था, वहां पर आप जाकर के आसानी से मेडिकल करवा सकते थे। लेकिन अब जो है इसको 180 डेज को 195 डेज कर दिया गया है, यानी कि इसमें जो है 15 दिन का इजाफा कर दिया गया है। तो अब आपका पासपोर्ट अगर एक सौ पंचानवे दिन लगभग जो कि साढ़े छः महीना बनता है, तो अगर साढ़े छः महीना से अगर आपका पासपोर्ट कम रहेगा तो आप कतर वीज़ा सेंटर में मेडिकल का अपॉइंटमेंट मत लें। इसी तरह अगर आप इस वीडियो को कतर से देख रहे हैं, आप मंदूब हैं या ये कि कतर टाइपिंग सेंटर में काम करते हैं, तो आप लोगों को यहाँ पर ये रूल याद रखना है कि अगर किसी के पासपोर्ट में एक सौ पंचानवे दिन से कम हो ख़त्म होने में, तो ऐसे लोगों का मेडिकल अपॉइंटमेंट मत बनाएं। तो पहले उसको जो है पासपोर्ट रिन्यू करने के लिए सजेशन दें, नया पासपोर्ट बन जाएगा तो उसके बाद ही उसको मेडिकल में जो अपॉइंटमेंट लेने के लिए सजेशन दें। ऐसा ना हो कि आप अपॉइंटमेंट बना करके दे देते हैं और वो बंदा जो है कतर वीज़ा सेंटर में जाने के बाद में परेशान हो जाए, ये कह करके उसको वापस कर दिया जाए कि तुम्हारे पासपोर्ट में एक सौ पंचानवे दिन से कम टाइम बाकी है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखना होगा। इसी तरह यहाँ पर मैं ऐसे भाइयों से कहना चाहूँगा कि जो अपना वीज़ा निकलवाना चाहते हैं तो वीज़ा निकलवाने से पहले अपना पासपोर्ट ज़रूर चेक कर लें। इसी तरह आप में से जिन भाइयों का जो वीज़ा निकल चुका है तो ऐसे लोग क्या करें कि अभी जो है मेडिकल का अपॉइंटमेंट मत लें, बल्कि पहले अपना पासपोर्ट रिन्यू करवाएं। पासपोर्ट रिन्यू करवाने के बाद में जो आपका वीज़ा निकल चुका है उस वीज़ा में नए पासपोर्ट का डिटेल डलवाएं, उसके बाद आप कतर वीज़ा सेंटर में अपॉइंटमेंट लें ताकि आपको वहां जाकर के जो है फिर वापस न आना पड़े। दोस्तों ये जो है कतर वीज़ा सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें क्लियर कहा जा रहा है कि एक सौ पचानवे दिन से कम टाइम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों को बात समझ आ जाना चाहिए। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर कहा जा रहा है कि कतर वीज़ा सेंटर में जो मेडिकल के लिए अपॉइंटमेंट लेते हैं तो यहाँ पर इंडियन भाइयों के लिए कम से कम जो है तीन नाम होना चाहिए।